सहारनपूर के जननायक संजय करग ने सहारनपूर देहरादून बाइपास का निर्मान वो नवीनी करण करवांकर शहर को ट्राफिक समस्या से निजात दिलाई है यही नहीं इस सिवक के प्रियास से सहारनपूर अवस्थित महाराजा अगरसेंग चौग का सौंदरी करण कराया गया है गांगल हेरी चौग का चहरा मोहरा बदल दिया गया है विस्करमा चौग की खुबजूरती में चार चांद लगाया गया है राज्य मंत्री व्यपार पर व्यवनी मंदन द्वारा जो है उनके सहोग के बनाया गया था और इसे मिस्करमा समाज को एक नई उर्जा दिलने का काम हुआ साथी रेलवे स्टेशन अवस्थित महाराजा अगरसें चौक का भी सौंदरिकरण सेवक संजेगर्ग के प्रियास से ही संभव हुआ है अधरनी है संजेगर्ग की जब कर रही है इसमें मिनित मंत्री थे 2005 में तब ये दो चौक का निवान उन्होंने पने अपसे कराया था एक साराणपूर में महाराजा कृसें चौक एक गागा लेडी में महाराजा कृसें चौक इससे पूरे समाज के प्रिस्टा बढ़ी है और तब से आज तक इस अगरसें चौक पर परतेक हर महीने के पर्थम रविवार को सुबह साड़े नो बजी आरती पूजा होती है ऐसानी की चौक पनार इसमें जाले लग रहे है रेगुलर इसमें से आरती पूजा होती है यह पूरा साराणपूर में वैश्ट समाज इस बात के लिए आधरनिये विजायक संजेगर जिक्सा करतेक हैं और अगली आने वाली पीडीबी करता के रहेगी कि उन्होंने समाज की यहां पर एक पहचान बने नहीं के अंदर बहुत बड़ी जवलन समस्या थी एक एक किलोमेटर के लाइन लगती ती रेल्वे फरास की पूल माने विधायक जी के द्वारा बनवाया गया हमारे यहां दोभी गाट का पूल जरजर हो चुका था उसको भी माने विधायक जी के द्वारा बनाया गया इसी प्रकार से जोग्यान को एक एक किलोमेटर की लंबी लाइन लेगती थी समस्या बनी रहती देमिया साथ वह भी माने ने मंत्री संजेगर जी के द्वारा उसको बनाया गया अन्यकों काम शेहर क वेक्ति को ना जय गर्व है और खास तोर से हम तो वैसे समाज के हमारे तो परतिनी दिये हैं वेपार संजे जी वैसे समाज का परतिनी करते वे हमें बड़े गर्व का रुबोती होती है कि और इस बार मैं चाहूंगा जे एलेक्शन आ भी रहा है कि उधाय की निश्चित तोर पर इस बार भी जीत कर आगे जाएंगे साइकल छाप का बटन दवा कर सेवक संजे गर्ग को सन 2022 के चुनाओं में सहारनपूर से भारी मतों से जिताएं और परिवरतन नाएं